आज का मेरे इस रीडियो का टॉपिक है मुंच हाइपोथीसिस मुंच हाइपोथीसिस को हम मास फ्लो हाइपोथीसिस मास फ्लो या प्रैशर फ्लो थ्योरी भी कहते हैं इस थ्योरी को अर्नेस्ट मंच ने प्रपोश किया था इसलिए इसका मुंच हाइपोथीसिस पड़ा उनके इस एक्सपेरिमेंट को इस तरह से हम शो कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे एक कंटेनर में दो बल्प हैं ए और बी जो की ट्यूब डी से जुड़ेवे हैं और यह कंटेनर खुद सी से जुड़ावा है इस कंटेनर के अंदर वाटर है पूरे कंटेनर में वाटर भरावा है और यहाँ पर हम बना देते हैं इसको वाटर यह वाटर है और बल्प जो हैं A bulb के अंदर pure water है, यहाँ पर भी water है, और B bulb में sugar solution है, sugar solution, तो A और B bulb, tube D से यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा, पहले चुड़े गए है, जो bulb हैं, उनकी membrane, semi permeable membrane Osmosis की किरिया होती रहे, इसलिए यह semi permeable membrane से आपस में गिरे रहे, अब क्या होगा, यह water है, यह water है सारा, यह sugar solution है, यह water है, तो यहाँ पर तो Aisotonic solution है, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे concentration जो है, वो sugar solution जो जहाँ पर है, वहाँ पर ज्यादा है, और मैंने पहले भी जैसे कि आ the number of solid particles is proportional to concentration of the solution, तो solid particles जो की यहाँ पर ज्यादा है तो इसका osmotic pressure जो है, यहाँ पर हाई होगा, high osmotic pressure इसका यहाँ पर है, तो water जो है, वो water का osmotic pressure लो है, तो water जो है, वो low osmotic pressure से high osmotic pressure की तरह की तरह मूँव करेगा, तो यहाँ पर जल जो है water जो है वो endosmosis हो रहा है यहाँ पर और यहाँ पर अंदर जाएगा जो water अंदर जाएगा तो यह पूरा solution ट्यूब D से होता हुआ यहाँ पर ट्यूब D से होता हुआ कहां पहुंच जाएगा बल्ब A में तो B से A में जो flow हो रहा है solution का यहाँ पर वो तब तक जारी रहेगा जब तक कि equilibrium नहीं आ जाता है दोनों में equilibrium नहीं आ जाता है तो अब इस पूरे setup को हम एक diagrammatic representation से समझते हैं यह जो भाग यहाँ पर है वही की वही चीज मैं यहाँ पर draw कर दी हूँ और आप उसको देखेगा ठीक है चार पार्ट यहाँ है चारी पार्ट वहाँ पर है अब यह जो है 1, 2, 3 and 4 यह 4 पार्ट मैंने बना हैं यह है mesophyll cells ठीक है और यह है root चुकि हम source और sink जैसे कि मेरे पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था mesophyll cells source है जहाँ पर production of food हो रहा है और root जो है वो इसको use करते हैं तो destination जो है वो root है इसको हम कहते है sink तो यह source है और यह sink है यह phloem की तरह है और यह जायम की तरह है अब क्या process होता है photosynthesis होगा photosynthesis होगा तो means green cells है carbon dioxide और light लेकर photosynthesis की process में आप यह चीज़ है यह चीज़ है यह production of food का कांग कर रहा है तो यह और इस और यहां पर निर्मान हुआ तो क्या होगा इसका osmotic pressure जो है यहां पर चुकि solutes जादा हो रहा है तो osmotic pressure जो है वह इसका हाई हो रहा है हाई osmotic pressure अबर हम यहां मैं यहां लिग दूँ इसको हाई osmotic pressure तो हाई osmotic pressure है तो वह क्या करेगा जल ले रहा है इससे और जब मैंने बताया था कि जल जो है वो थू जाइलम जो है वो ट्रांस लोकेशन होता है तो यहां से यह water लेगा तो जाइलम कहां से water लेंगे जाइलम रूट से लेंगे क्यों क्योंकि करते हैं कि यह absorption of water यहां पर है और absorption of water होगा तो जल यहां अंदर आएगा क्यों आएगा यह भी मैंने आपको बताया था का डिफ्रेंस जो रहता है इस कारण जल जो है वो अंदर प्रवेश करता है यह मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुगी हूं यहां पर जो जल आया वह जल कहां से जा रहा है जयलाब जयलाब के तुरुट कहां पहूंच गया यहां पर जब यह कह पहुंचता है तो अभी जैसे यह वाला भाग था मैने आ पको बताया थां यह को यह सुलुशन जो है वो इस तरफ चुकि यहां का osmotic pressure अब high हो गया, इसको requirement है, sorry, जिम्पली ये target pressure के माधियन से इसमें प्रवेश करता है, और ये food material कहां पहुंच जाता है, sink तक पहुंचता है, ठीक, अब अब इसको इससे compare करते है, mesophyll cell, ये B part है, जहाँ पर की food मौझूद है, ठीक है, तो हम इसको मानते हैं, ये B part है, ठीक, ये A part है, it means ये source है, और ये इसका destination है, तो root क्या है, root A है, ठीक है, root A हो गया, अब ये क्या है, vessel, क्योंकि जल provide कौन कर रहा है, C के दौरह जल हो रहा है, तो ये चीज क्या हो गई, C हो गई, और ये सब, ये क्या हो गया, flowem हो गया, ये किस की तरह काम करेगा, vessels की तरह करेगा, तो ये flowem जो हो गया, वो D हो गया, अब हम यहाँ पर यही देख रहेते हैं, B, ये अब B, cosmetic concentration की difference है, water का intake करता है, और ये water कहां तक, ये solution कहां तक पहुंच जाता है, B, A तक, तो ये solution कहां तक पहुँच रहा है, root A तक पहुच रहा है, और roots यहाँ पर, ये जो container SC, ये सब, ये क्या काम करता है, ये इसको जल देने का काम करता है, तो ये पूरा process चलता रहता है, यह continuous process चलेगा लेकिन इसके लिए एक शर्त है यह continuous कब चलेगा जब कि जो use करने वाला part है जो sink part है वो उसका उपयोग करता रहे अगर इसको थोड़ा सा मोडिफाई कर दें और हम इसको जो इसका sugar solution निकालते जाएगा यहां से तो इसको इसके अवशक्ता पड़ती रहेगी और यहां से यहां तक आता रहेगा और यहां पर हम sugar add करते जाएं तो continuous चलते रहेगी process यह sugar solution मनता रहेगा absorption of water होगा यह यहां से आता गाता रहेगा और अगर सामय वस्ता आगी तो रुप गया और नहीं तो अगर हम इसको वापस भार निकाल देंगे तो यह पूरी process चलती रहेगी सेन यहीं पर होगा यह food material का यहां root तक पहुंचा अगर root इसका उपयोग नहीं करती है तो यह process यहीं पर stop हो जाती है तो ठीक है तो यहां पर यह पूरा मुंच hypothesis थी जो कि उन्होंने इस experiment के द्वारा समझाई और यह diagrammatic representation था source और sink hypothesis देखने के लिए आप मेरा पिछला वीडियो देखिए जिसमें मैंने पूरी तरह से यह समझाया है कि किस तरह से source से tracing की तरफ target pressure gradient की difference के कारण food material का upload होता है अनलोड होता है उसका flow होता है तो आप मेरा पिछला वीडियो देखिए thank you